हलो एब्रिवन बहुत बहुत स्वागत है आपका बारिश का मौसम है और कॉर्न का सीजन है तो आईए आज बनाते हैं कॉर्न के बहुती चीजी टोस्ट इसे आप जटपड़ बना सकते हैं और यह बहुती easy recipe है तो चलिए आईए बनाते हैं cheese kull toast सबसे पहले हम 4 bread ले लेंगे और मैं यहां पनिंग की edges कट कर रही हूँ आप चाहे तो bread को ऐसे ही यूज कर सकते हैं चारों तरफ से bread की edges को चाकु से हम इस तरह से हटा देंगे इसे बनाने के लिए मैं यहाँ पर आटा ब्रेड यूज कर रही हूँ आप अपनी पसंद की कोई भी ब्रेड यहाँ पर ले सकते हैं एजिस कट करने के बाद अब हम ब्रेड को साइड में रख देंगे अब हम एक बाउल लेंगे और इसमें आधा कब बॉयल की हुए कोरन डालेंगे साथ ही इसमें आधा कब ग्रेड की हुई चीज डाल देंगे इसमें थोड़ा सा बारिक कटा हुआ हरा धनिया भी आट कर देंगे अब हम इसमें एक चम्मच चिलिफलेक्स डालेंगे एक चम्मची औरिगेन ओएट कर देंगे और साथ ही थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे और अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे कॉर्ण को बॉयल करते समय ही मैंने इसमें नमक डाल दिया था और चीज में भी नमक होता है इसलिए मैंने इस समय इसमें नमक नहीं डाला है ये अच्छे से मिक्स हो गया है इसे भी हम साइड में रख देंगे अब हम एक कटोरी लेंगे और इसमें थोड़ा सा पिज़ा सोस डालेंगे साथी इसमें थोड़ा सा मेयो भी एड़ कर देंगे और अब इन दोनों को अच्छे से mix कर लेंगे ये भी अच्छे से mix हो गया है अब हम एक bread ले लेंगे और ये mayo और sauce का mix bread पर लगा देंगे इसे हम bread पर सभी तरफ फैलाते हुए अच्छे से लगा देंगे और इसके बाद हमने जो चीज को अनका mix बनाया है वो इसके उपर spread कर देंगे इसे भी हम bread पर सभी तरफ अच्छे से फैला देंगे मिक्स को अच्छे से spread कर देने के बाद हम इसके उपर थोड़ा सा चीज और डाल देंगे बिल्कुल इसी तरीके से हम सारी ब्रेट पर ये मिक्स लगा कर तयार कर लेंगे अब हम एक पैन ले लेंगे और इस पर बटर लगा देंगे यहाँ पर आप बटर ही यूज कीजिएगा बटर से इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और अब पैन में हम इने रख देंगे इसे ढग देंगे और चीज मेल्ट होने तक इसे कुक कर लेंगे तो है न ये इजी रेसिपी इसे आप खाएंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि पिज़ा से भी बड़िया चीज आपने खाई है ये देखे यहाँ पर चीज अच्छे से मेल्ट हो गया है अब हम कैस बन कर देंगे और इन्हें सर्फ कर लेंगे तो ये लीजिए हमारे चीज कॉन टोस्ट बन कर तयार है आप भी इस टेस्टी और इजी रेसिपी को ज़रूर ट्राइ कीजेगा ये चीज कॉन टोस्ट आपको बहुत ही पसंद आएंगे यदि आप कोई रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजे शेयर कीजे और चैनल पनाए है तो इसे सब्सक्राइब तो जरूर कीजे थैंक यू फर वाचिंग